स्वागत है आपका अभी क्लासेस डाउट्स में और आपका सवाल है कि राजनीतिक दलों के समक्ष वंशवाद की चुनौती क्या है। वंश का, वंशवाद का मतलब होता है कि अगर कोई राजा है या कोई अधिकारी है तो उसका आने वाला जो पुत्र है यानी वंश है यानी बेटा या बेटी, वो क्या बनेगा, अगला अधिकारी बनेगा और इसके बाद ये प्रक्रिया चलता ही रहेगा, उसका अगला, उसका अगला, और इस प्रक्रिया को हम वंशवाद कहते हैं। भारत की अगर बात करें तो भारत में बहुत सारे ऐसे राजनीतिक दल हैं जिनके शीर्ष पदों पर यानी कि जो सबसे मेन और हेड वाला पद है उस पर हमेशा और हमेशा एक ही परिवार के लोग का आना क्या कहलाता है, वंशवाद कहलाता है। आपको छोटा सा एग्जाम्पल देते हैं। अगर आप एक छोटा सा कांग्रेस का उदाहरण लेते हैं तो कांग्रेस में जो हेड है यानी कि जो हेड पद है, कांग्रेस का अध्यक्ष, मेन अध्यक्ष, वो हमेशा ही हमेशा किस परिवार से आ रहा है, गांधी परिवार से। पहले सोनिया गांधी, इंदिरा गांधी और फिर राहुल गांधी, ऐसे ही आपको गांधी गांधी दिख रहा है। तो आप क्या देख रहे हैं, ये एक ही परिवार के हैं और इसीलिए हम इस प्रक्रिया को यानी इस चुनौती को हम वंशवाद की चुनौती कहते हैं। ऐसे ही सवालों के जवाब के लिए सब्सक्राइब कीजिए अभी क्लासेस डाउट को। प्लीज़ मेरे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और आप इस वीडियो को लाइक कीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू.